Good morning students, how are you all? I hope you all are well, safe at home. There is exercise about pronoun in your book. So today we will read about pronoun. Pronoun जैसा कि आपको इस वर्ड में देखने को मिल रहा है noun word, N O U N noun, तो हमें ये पता चलता है कि इसका कहीं ना कहीं रिलेशन नाउन से है। अगर हम पहले नाउन हमें पता है तो Pronoun को समझने में हमारे लिए बहुत इजी होगा। तो Pronoun स्टार्ट करने से पहले हम एक बार नाउन का एक शॉर्ट सा रिवीजन कर लेते हैं। नाउन, नाउन को हिंदी में हम संज्ञा भी कहते हैं। As you know, noun is the name of person, place, animal और थिंग। नाउन किसी भी पर्सन का नाम, किसी भी प्लेस, एनिमल और थिंग के नेम को हम कहते हैं। इसको नेमिंग वर्ड भी कहा जाता है। किसी भी पर्सन का नाम Neha, mother, uncle, doctor, aunt, father, mother, teacher, boy, girl, ये सब पर्सन्स कहलाते हैं। प्लेसेस होते हैं school, park, house, stations, road, room. Animals होते हैं lion, tiger, bear, monkey. Things में आती हैं kite, pen, book, TV, pencil, book, notebook, book, ये सब आते हैं थिंग्स के अंदर। सो, किसी भी पर्सन का नाम, प्लेस के नाम और एनिमल के नाम और थिंग के नाम को हम नाउन कहते हैं। अब आते हैं हम Pronoun पे। Pronoun को हिंदी में कहते हैं सर्वनाम। Words that are used in place of noun are called pronoun. वह वर्ड जो नाउन के प्लेस पे, नाउन की जगह पर यूज़ होते हैं, नाउन की जगह जो वर्ड यूज़ होते हैं उन्हें हम Pronoun कहते हैं। Pronoun कई सारे होते हैं, like I, we, you, they, he, she, it, ये सब होते हैं Pronoun. Pronoun की ज़रूरत हमें कहाँ पड़ती है? जैसे कि हमें कहना है मैं, अब खुद के बारे में बात करनी है। I means होता है मैं, we means होता है हम, you means होता है तुम, दे यानी होता है वे, ही वह, ही का यूज़ हम लड़के के लिए करते हैं, शी का यूज़ हम लड़की के लिए। दोनों का मतलब होता है वह, लेकिन ही यूज़ होता है लड़के के लिए, she use होता है लड़की के लिए। और इट का मतलब होता है यह। इसे हम थोड़ा डिटेल से समझेंगे। जैसे कि ये एक गर्ल है, इसका नाम है रिया, ठीक है, ये गर्ल है, इसका नाम है रिया। अब हमें कहना है कि Riya is a girl, Riya Jhalawar में रहती है, रिया एक हैप्पी गर्ल है, रिया इमानुएल स्कूल में पढ़ती है। हम हर बार रिया नाम यूज़ नहीं करेंगे गर्ल के लिए, हम इसके लिए यूज़ करेंगे वह। फर्स्ट में हमने एक बार हमें रिया नाम यूज़ करना, जैसे this is Riya, अब हम Pronoun यूज़ करेंगे, हम रिया के बारे में और बातें कर रहे हैं तो हम उसके लिए यूज़ करेंगे Pronoun she. अगर गर्ल है तो she. She live in Jhalawar, she lives in Jhalawar, she studies in class first and she is very happy girl. तो हमने कौन सा Pronoun यूज़ किया रिया की जगह? शी, क्योंकि ये गर्ल है। इसी तरह से ये एक बॉय है। बॉय के लिए हम कौन सा Pronoun यूज़ करेंगे? बॉय के लिए हमें यूज़ करना ही। जैसे हमने ये बॉय है, इसका नाम है रवि। रवि बहुत अच्छा लड़का है, रवि अच्छा डांसर है, रवि बहुत इंटेलिजेंट है, रवि की हैंडराइटिंग बहुत अच्छी है। हम हर बार Ravi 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 again and again Ravi नाम नहीं लेंगे, इसकी जगह हम यूज़ करेंगे Pronoun ही। ओके स्टूडेंट, हम इन प्रोनाउंस को थोड़ा सा डिटेल से पढ़ लेते हैं। सबसे पहले Pronoun यूज़ करेंगे हम I. We use I for me और my self. हम आई का यूज़ अपने लिए, मेरे लिए, जब आप अपनी खुद के बात बारे में बात कर रहे हैं तो हम Pronoun यूज़ करते हैं I. When we talk about our self, हम खुद के बारे में बात करते हैं, we use Pronoun I. जैसे I am a good dancer, I am very intelligent, I have a red pen, इस तरह से। Next is you. When we talk to someone we use pronoun you. जब हम किसी और से बात करते हैं, जैसे हमने, हम दो लोग बात कर रहे हैं, मैं और आप बात कर रहे हैं, तो मैं आपके लिए कौन सा Pronoun यूज़ करूँगी? यू। और मैं खुद के लिए Pronoun यूज़ करूँगी आई। जैसे you are looking very pretty. Third is she. We use pronoun she in the place of girl और अ फीमेल। जब हमें किसी गर्ल के बारे में बात करनी है, किसी फीमेल के बारे में बात करनी है, तो हम वहाँ पर यूज़ करते हैं pronoun she. Next, like she is my mother. अगर मदर लड़की है, मदर एक फीमेल है, सो हम Pronoun उनके लिए यूज़ करेंगे she. Next is he. We use pronoun he in the place of a boy और अ मेल। हमें किसी बॉय के बारे में बात करनी है या किसी मेल पर्सन के बारे में बात करनी है तो हम उनके लिए Pronoun यूज़ करेंगे he. He is my brother, he is my father, he is my friend Ravi, इस तरह से। When we talk about plural, plural, uh, plural nouns like persons, place, things, animals, we use particular pronouns they and we. जब भी हम मतलब प्लूरल के बारे में, जब एक से ज़्यादा मतलब ज़्यादा लोग हों, बहुत सारे बच्चे खेल रहे हैं, बहुत सारे डांसर्स डांस कर रहे हैं, तो हम उनके लिए Pronoun यूज़ करेंगे दे का। बहुत सारे लोग दूर खड़े होकर हम आप उनके बारे में बात कर रहे हैं तो Pronoun यूज़ होता है दे। और उनके साथ आप सब भी हो, जैसे हम सब घूमने जा रहे हैं, हम सब आज खेल रहे हैं, तो हम Pronoun यूज़ करेंगे we. Next is it. In place of birds, fruits, animals, vegetables and things, we use pronoun it, but for only one thing. It का यूज़ हम बर्ड्स के लिए करते हैं, फ्रूट्स के लिए करते हैं, कोई एनिमल के लिए हमें Pronoun यूज़ करना है तो हम it use करेंगे, वेजिटेबल के लिए हमें Pronoun यूज़ करना है तो हम it use करेंगे। और थिंग्स वस्तु हैं, जैसे मेरे पास एक पेंसिल है, यह एक पेंसिल है। फिर मैं इसके लिए Pronoun यूज़ करूँगी it is yellow and grey in colour, it is very sharp. So मैंने Pronoun यूज़ किया पेंसिल के लिए इट, और ये पेंसिल सिर्फ एक है तो ये वन थिंग के लिए हमें इट यूज़ करना है। Okay student, now activity. Choose the correct word from the brackets and complete each sentence. Number 1, meet my mother. हमें यहाँ पर ब्रैकेट में she, it, he तीन Pronoun दिए गए हैं, हमें करेक्ट Pronoun इसमें फिल करना है। मीट माय मदर, मेरी माँ से मिलिए। Is a doctor, mother female है, सो हम कौन सा Pronoun यूज़ करेंगे? She. She is a doctor. Next is my sister is wearing her uniform. मेरी सिस्टर अपनी यूनिफॉर्म पहन रही है। सिस्टर गर्ल है, इसके लिए हम Pronoun यूज़ करेंगे शी. सॉरी, uh, यहाँ पे शी यूज़ नहीं होगा, यहाँ पे Pronoun यूज़ होगा इट, क्योंकि वह यूनिफॉर्म की बात हो रही है, तो इट इज़ न्यू. यहाँ पे यूनिफॉर्म की बात हो रही है तो इसलिए हमने इट यूज़ किया। Next is I have a house. मेरे पास एक हाउस है। हाउस बहुत बड़ा है, हाउस एक ही है, हाउस, अ, वस्तु है, तो हम यूज़ करेंगे it. It is very big, house बहुत बड़ा है। The boy is very happy, boy बहुत खुश है। Because he won the match, he has won the match, क्योंकि उसने मैच जीत लिया है। He has won the match. Boy girl, यह जो बॉय है वह लड़का है, इस लड़के के लिए हमें Pronoun यूज़ करना है he. Next is lion lives in the jungle, lion जंगल में रहता है। मैंने बताया था आपको एनिमल्स के लिए Pronoun यूज़ होता है it. It has a mane, उसके जो आसपास ही बाल है ना, इसको हम मैन कहते हैं। सो इट हैज़ इट, हमने यूज़ किया it. My name is Sameer, complete हमें ये पैसेज दिया गया, इसे हमें कंप्लीट करना है Pronoun से ही। माय नेम इज़ समीर, मेरा नाम समीर है। I am 6 years old. यहाँ पे कौन सा Pronoun यूज़ हुआ समीर के लिए? आई। I have a brother, मेरा एक ब्रदर है। And he is 12 years old. Brother के लिए हमने Pronoun यूज़ किया he. I also have a sister, she is 3 years old. लड़की है इसलिए हमने Pronoun यूज़ किया she. My father is a doctor and he goes, father male हैं सो ही गोज टू हॉस्पिटल, वह हॉस्पिटल जाते हैं। My mother is a teacher, मेरी मदर टीचर है। मदर के बारे में बात हो रही है, मदर फीमेल है, so we use she for mother. She loves to read, उन्हें पढ़ना बहुत पसंद है। There is a puppy in our house, it is white with black spots, उसके वाइट और ब्लैक स्पॉट्स हैं। ओके स्टूडेंट्स, ये था हमारा Pronoun. आई होप आप समझ गए होंगे। Thank you, have a nice day.